पॉस्ट्टु एथीजम हिंदी चैनल प्रेक्षकों को स्वागत आज मैं भारत का लोगतंत्र अगला कदम पुस्तक में चोटी एसमिता बनाम बड़ी एसमिता के बारे में आपके सामने प्रस्तित करना चाहती हूं अब देखिए एक तरफ ग्लोबलाजेशन का नारा दूसरी वो चोटी से चोटी एसमिता की मांग इसलिए भारत में बड़ा प्रश्ण है कि चोटी एसमिता वोंका स्वाइम रास्ट की एसमिता से मेल कैसे मिलाया जाए यही समस्या पाकिस्तान, स्री लंका, नेपाल आदी हर जगह हैं, अगर यह प्रश्न नहीं हल होगा तो सहस्तित्य यह साकारी अस्तित भी नहीं होगा, समन्वित अस्तित की कौन कहें? भारत में गिनती की गई हैं कि लगबग 15 करोड आईसे लोग हैं जिनके अंदर भारत नाम के लिए यह बाव नहीं हैं, जो हमारे आपके मन मे पुरानी परिवाशा से काम नहीं चला रहे हैं। नहीं परिवाशा चाहिए। राश्टीता के साथ साथ भारती संकी रचना हैं। वह भी काम नहीं कर रही हैं। पूरे लोकतंत्र की नए सिरे से रचना करनी पड़ेगी। अगर सम्विदान फिरलिका नहीं जाएगा और अगर लोकतंत्र की नए रचना नहीं होगी तो इन सारी अस्मितावों को हम कैसे जगह देंगे। चोटी अस्मिताएं बड़ी अस्मिताव को तोड़ देंगी। राश्ट के स्ताई ग्रोह युद्ध की स्तिती बनी रहेगी। दक्षण ययस्य स्ताई तौड पर एक उपद्रो ग्रशतक शेत्र बन जाएगा। हर देश में अराजगता रहेगी और कोई आचिरी नहीं कि एक देश के स्यासक वर्ग और दूसरे देश के स्यासक वर्ग में बराबर युद्ध की स्तिती बनी रहे हर जगह पडोस तूट रहा है इसलिए जब गाव और ग्राम पंचाईती की बात कहीं जा रहा है तो या कहा जा रहा की जब चोटा पडोस सैंत और सुखी होगा तो बड़े पडोस को बल मिलेगा या जो राष्ट का बड़ा महल है यदि उसके कंबे और मजबूत नहीं होंगे तो महल ड़ जाएगा इसलिए गांदी जी बार-बार काते थे की गावों को पुननिर्मान भारत का पुननिर्मान है या सबसे बड़ी चुनोती है या काम कौन करेगा नई राष्टी यता नई राजनीती इतनी बात स्पस्ट हैं कि अब ये कांगी चिंतना काम नहीं देखा इसलिए आज तो समाज परिवर्तन की बात होती है वह सिर्फ तातकालिक सुथार की बात नहीं है स आमें क्या मालुम की विज्ञान और तक्निकी से या विज्ञान और आज़त्म के समन्वाई से आगे जिन्दगी का क्या स्वरूप बनने वाला हैं इतना तो सोचा जा सकता है कि पचास साल बाद आज़ती कैसे होगी यह भी सोचा जा सकता है कि पचास साल बाद भी हम राष् राष्टीता गुणों में भिन होगी वह नेशन स्टेट की नहीं होगी नेशन हो किन्तु वह स्टेट से बंदी नहों या बात तो सोची जाने चाहिए राष्ट एक दूसरे के प्रतिदवंदी नहों इसलिए हम पडोसी का वीशा और पास्पोर्ट नहीं देखेंगे यूरो कि सासा चिंता करनी पड़ेगी, इसलिए राजनिती, अधनिती, धर्म, सिक्षा में से एक को भी चोड़ा नहीं जा सकता राजनिती वह खेल नहीं है जो पार्टिया खेलती है, राजनिती वह दागा है जो मददात को सत्त से जोड़ता है लेकिन हम देख रहे हैं कि पार्टिया लोकतंत्र को उस तरह प्रसुत नहीं कर रही है जिस तरह हम चाहते हैं क्योंकि जमाने का संदर्ब बदल गया है इसलिए स्वयम पार्टि और जंदा के नाम में पार्टि के प्रत्रिदियों के चुनव की राजनिती आउट आफ हेट हेटी चली जा रही है अब लोकतंत्र को दल के आगे जना हैं तदा प्रत्रिदित के स्थान पर साज्यधारी को लाना हैं ये दो नई चीजे हैं अगर हम पड़ोस को ये काई मान ले तो साज्यधारी की व्यवस्ता बन सकती हैं धन्यवाद